खरकोन जिले के विभिन थाना चेतरों में खोए और चोरी हुए मोबाइल फोन को पाकर शुक्रवार को लोगों के चेहरे खिल गए इसके लिए पुलीस को धन्यवाद भी दिया पुलीस की सर्विलेंस टीम ने 111 मोबाइलों को बरामत किया था इसकी कीमत करीब 15 लाख रुपे बताई जा रही है कंट्रोल रूम में एसपी ने मोबाइल धारकों को उनके मोबाइल लोटाए मोबाइल वापस मिलने की उम्मेद छोड़ चुके धारकों को जब मोबाइल वापस मिले तो चेहरे पर खुशी के साथ पुलीस के लिए सम्मान के भाव अलग ही नज़र आए एसपी धर्मविर सीह ने बताया साइवर टीम के अथक प्रयासों ये मोबाइल बरामत हुए है ये टीम का कार्य सरहनिया है इन मोबाइलों में अधिकतर गुम हुए मोबाइल थे जबकि चोरों से भी कुछ मोबाइल बरामत हुआ है जिनके प्रोली के असपास दुकान पर से उठा के ले गए थे तो साइबर सेल में सिकायत की थी कल फोन आया तो मिल गया सर बहुत कुछी दी पूरे परिवार में कि अपना मोबाइल मिला और अच्छी कंडिशन में कितनी कीमत का हुए लग बग 11,000 का है सर क्या ना क्रिशना सेंद बालक वेदांश का मोबाइल चूरी हो गया था शिव जी के डोले में पिछले वर्ष 2022 में तो अब मिल गया है पुलीस बहुत सराना की पात्र है उसके लिए हम जोड़दा आलिया बजाना चाहेंगे बहुत अच्छा काम किया है बहुत खुशी हो रही है अज अपनी चीज पुराने मिल जाने पर बहुत प्रसंदर तो होती है कि इसके साथ यादे बहुत सरे जूड़ी हुई थी क्योंकि हम चार दाम यात्रा पर गये थे यहीं मोबाइल लिखे गये थे दन्यवाद साइवर्ट सेल में मोबाइल जो मिसिंग मोबाइल से जो गुम जाते हैं उन ग जरी उसमें कई चीजें पता लगती हैं उनको रिकवरी करते हैं बिगत दिनों जो मोबाइल इस पकार के मिसें हुए थे उन मैंसे 111 मोबाइल बरामत किये गये हैं जिसकी कीमत लगों 15 रुपे है तो सभी लोग जनोंने कंप्लेंड की थी साइवर्ट सेल में जिनके मोबा में आरोपियों को अरेश करके देल विए जागे हैं हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना भुलें